Hello everyone, guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. तो दोस्तों Vedic maths सीरीज अपनी मस्त चल रही है, आपने यहाँ पे बहुत सी चीज़ें देख ली है और आज जो बेहतरीन ट्रिक जिसमें मेजॉरिटी स्टूडेंट डरते हैं, डिमांड कर रहे थे सर डिवीजन डिवीजन कैसे करते, बड़े बड़े नंबर का, खासकर वो बड़ा नंबर है बट प्राइम है, है ना, कोई बड़े नंबर को हम रिड्यूस तो कर सकते हैं डिवीजन में, लेकिन अगर वो प्राइम हो तो कैसे रिड्यूस करे, और ना रिड्यूस करे तो फिर डिवाइड कैसे करे। सर कैट में कैलकुलेटर अलाउड है लेकिन अगर बाकी एग्जाम्स में नहीं अलाउड तो कैसे करे। तो गाइज ये सब आज देखोगे आप, डिवीजन ट्रिक इतने धांसू तरीके से समझाऊंगा। ये इसके मैं दो पार्ट लेकर आ रहा हूँ। तो आज फर्स्ट पार्ट में मैं ऐसे नंबर्स का डिवीजन बताऊंगा जो परफेक्टली डिविजिबल है, परफेक्टली डिविजिबल है ना, जैसे कि एट अपॉन टू, ये परफेक्टली डिविजिबल है ना सर, एट अपॉन टू बताने वाले हो नहीं, तो बस आपको बता रहा हूँ परफेक्टली डिविजिबल मतलब क्या, एट अपॉन टू यानी एट को टू पूरी तरह डिवाइड करता है ना। तो आज ऐसे ही नंबर का मैं डिवीजन बताऊंगा जहां पे एक नंबर दूसरे को पूरी तरह डिवाइड करता है लेकिन सब बड़े बड़े नंबर है, है ना। तो कैसे करेंगे वो हम आज के पार्ट में देखेंगे, और दूसरे पार्ट में हम देखेंगे वो नंबर जो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है, यानी कि जहां पे आपका आंसर डेसिमल में आता है, है ना, तो वो सेकंड पार्ट में। तो गाइस फर्स्ट पार्ट देखेंगे हम, सो डिवीजन ट्रिक की शानदार शुरुआत करेंगे आज पार्ट वन में। और देखो यार डिवीजन वैसे अब जैसे मैंने कहा एट अपॉन टू, सर ये तो मत बताओ, ये हम खुद ही कर लेंगे, यस ये आपको पता है, है ना, ये आप कर लोगे। इनफैक्ट मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ कि अगर आपको क्वांट में एक्सपर्ट बनना है, देखो ये Vedic maths हम बस आपको Vedic maths समझाने के लिए नहीं, बट इसका यूज क्वांट में आप जो कैट ओमेट दोगे उसमें कैसे यूज होगा वो देखने के लिए कर रहे हैं। तो आपको ये चीज़ समझनी ज़रूरी है कि सर हमें क्या क्या आना ज़रूरी है पहले से, और वो हम पहले दिन से बोलते आ रहे हैं कि प्री रिक्विजिट तो यही है कि आपको वन टू थर्टी तक टेबल आना चाहिए, यानी वन टू थर्टी में से किसी भी नंबर से अगर डिवाइड करना है तो आप आराम से करना चाहिए, वो हो जाना चाहिए गाइस। क्योंकि अगेन मैं फिर से बोलूँगा कैट में कैलकुलेटर अलाउड है, लेकिन वो सिस्टम वाला कैलकुलेटर उसमें हाथ साफ होता नहीं है, वो यूज़ करोगे उसमें अननेसेसरी टाइम वेस्ट होगा। तो वन टू थर्टी तक तो टेबल्स को बाय हार्ट करो, और फिर वो जो टेबल्स है उससे रिलेटेड जो भी डिवीजन आ जाए वो आपसे डायरेक्ट हो जानी चाहिए, कोई ट्रिक विक की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए। हाँ लेकिन यस जब नंबर काफ़ी बड़े हो या वन टू थर्टी में आपने याद तो सब कर लिया था लेकिन एग्जाम प्रेशर में सर हम ट्वेंटी थ्री का भूल गए और उसी से डिवीजन आई थी, सर हम ट्वेंटी नाइन का भूल गए और उसी से डिवीजन आई थी, तो फिर उसको और कैसे वो ट्रिक है जिससे हम आराम से इजीली कर सकते हैं वो हम आज देखेंगे गाइस। तो यार सिंपल है, देखो आपको जैसे मैंने अभी कहा कि आप डिवीजन तो वन टू थर्टी तक अगर कुछ भी है, जैसे something divided by thirteen, something divided by twelve, ये डिवीजन आपसे डायरेक्ट हो जानी चाहिए अगर टेबल बाय हार्ट है, और जो होना भी चाहिए table by heart, this is a prerequisite, है ना। जैसे कि स्विमिंग करने जा रही तो कॉस्ट्यूम लेकर जाना जरूरी है, प्री रिक्विजिट है। उसी तरह यहाँ पर गाइज ये प्री रिक्विजिट है कि वन टू थर्टी तक आपको टेबल आना जरूरी है, तो ऐसे डिवीजन आप निपटा दो। कभी कभी बड़े नंबर भी होते हैं, मान लो समथिंग डिवाइड बाय फोर्टी एट, है ना। चलो वो समथिंग हम ले लेते हैं, समथिंग हम ले लेते हैं 96। अब हालांकि बहुत सौ को पता है सर 48 का डबल तो 96 है, लेकिन किसी किसी को क्लिक नहीं हुआ, किसी किसी को क्लिक नहीं हुआ, तो इन दैट केस हम क्या करेंगे, इन दैट केस हम क्या करेंगे, हम इसको रिड्यूस भी कर सकते हैं। भले ही यहाँ डिवाइजर काफ़ी बड़ा है, 48 का टेबल, सर आपने तो कहा था 30 तक टेबल याद होना, ये तो 48 नहीं याद, तो आप इसको रिड्यूस कर सकते हो। जहाँ रिड्यूस कर सकते हो उसको ऑटोमेटिक आप छोटा छोटा कर सकते हो। अब चा करने वाला 2 से भी कर सकता है, 4 से भी, 6 से भी, 8 से भी, 12 से भी, 16 से भी, 24 से भी, और डायरेक्ट 48 से भी। आपको जो क्लिक हो रहा है आप उससे करो। आपको लग रहा है कि सर ये तो 4 4 से डिवाइड हो रहा है, है ना, आपको 16 क्लिक ही नहीं हो रहा है, 24 क्लिक ही नहीं हो रहा है, आपको सर 40, ये तो 4 4 से डिवाइड हो रहा है, 4 से कर लो यार, 4 से कर लो, और अब तो शायद आ जाएगा 24 अपॉन 12, 2, 12 का टेबल तो बाय हार्ट है। तो जब ऐसे भी कभी-कभी डिवीजन में बड़े-बड़े नंबर होते हैं लेकिन वो रिड्यूस हो होकर हो होकर छोटे बन जाते हैं, समझ रहे हो, रिड्यूस हो होकर छोटे बन जाते हैं। जैसे 3125 डिवाइड बाय 125, अगेन न्यूमरेटर देखो बड़ा है बट डिनोमिनेटर जिससे हमने डिवाइड करना है वो भी बड़ा है, उसका टेबल बाय हार्ट नहीं है, लेकिन हमें पता है यहाँ पर भी यूनिट डिजिट 5 है, यहाँ पर भी यूनिट डिजिट 5 है, ये आराम से डिवाइड होगा, है ना। तो ये आराम से डिवाइड होगा गाइस। अब ये किससे डिवाइड होगा, अगेन आपको अगर 25 क्लिक हो रहा है तो 25, नहीं तो 5 क्लिक हो रहा है तो 5 से डिवाइड करो। इसने आपने इसको 5 से डिवाइड किया 25 आया, यहाँ पे कितना आया 625 आया। अब 25 का टेबल तो आपको याद होगा, इनफैक्ट आपको 25 का स्क्वायर भी याद होगा, 625 ही होता है। तो यह 625 डिवाइड बाय 25 क्या आएगा, 25 ही आएगा। तो क्लिक हो रहा है तो डायरेक्ट डिवाइड करो, नहीं तो वापस 5 5 से करो, यहाँ 5 किया, यहाँ 125 आया, यहाँ 5 से किया, यहाँ 25 आया, तो फाइनल आंसर क्या आएगा इस 25। देखो डिनोमिनेटर पूरा डिवाइड होकर क्या बचा 1, और न्यूमरेटर में क्या बचा 25, तो फाइनल आंसर इज 25 अपॉन 1 यानी 25 बराबर। तो गाइज अगेन सर अच्छा यहाँ पे तीन तीन बार करना पड़ेगा सर हमें, ये धीरे धीरे इनिशियली जैसे जैसे मैंने कहा ना टेबल बाय हार्ट होना शुरू होंगे, आप फिर डायरेक्ट 25 से डिवाइड कर लोगे, या आप डायरेक्ट यहाँ 24 से कर लोगे, या फिर आगे calculation में एक्सपर्टीज आने के बाद आपको ये भी समझ जाएगा कि यार 96 तो 48 के 2 टाइम्स होता है, आंसर इज 2। 3125 ये 125 का ही 25 टाइम्स होता है, अगर क्लिक हुआ तो बहुत बढ़िया, नहीं तो आप 25 से डिवाइड कर लो दो बार, हो जाएगा खेल, एक बार 25 से एक बार 5 से। तो यार ऐसे नंबर को भी डिवाइड करना टास्क नहीं, मतलब मेरे बोलने का मीनिंग समझो, अभी तक मैं ट्रिक पे आया ही नहीं हूँ। मेरे बोलने का मतलब है कि ऐसे नंबर को भी डिवाइड करना कोई बड़ी बात नहीं, भले न्यूमरेटर बड़ा हो डिनोमिनेटर बड़ा हो, लेकिन अगर वो रिड्यूस हो रहे रिड्यूस हो रहे रिड्यूस हो रहे तो आप डिवाइड कर सकते हो, है ना। अगर डिनोमिनेटर 1 टू 30 के बीच में हो तो आपसे डिवाइड हो ही जाना चाहिए, उतना अपने आप को सक्षम बनाओ। ट्रिक भी टाइम का खराब कर सकती है as compare with direct division, है ना। तो ट्रिक तो तब के लिए गाइस जब डिनोमिनेटर वाकई में बड़ा रिड्यूस भी नहीं हो रहा, है ना, रिड्यूस भी नहीं हो रहा प्राइम नंबर फॉर्म में, तो फिर ट्रिक आपको बेशक काम आएगी। और तब खासकर और ज्यादा जब कैलकुलेटर भी अलाउड नहीं है बाकी ओमेट्स में।
ठीक है, तो यस गाइज, तो एक बात अब हम बस मैं आपको ये क्लियर करना चाहता था एक्चुअल ट्रिक स्टार्ट करने से पहले कि डिवीजन अगर वन टू थर्टी तक किसी से भी हो रही है या आपसे खुद से हो जाना चाहिए, भले ही ना हो तो ये जो मैं ट्रिक बताऊंगा उसमें भी काम आएगी, जो मैं अभी आपको ट्रिक बताने वाला हूँ वो उसमें भी काम आएगी, लेकिन वो डायरेक्ट हो जाए तो टाइम बचता है। अगेन डिवीजन जब बड़े बड़े नंबर में हो लेकिन अगर वो reduce further reduce further reduce हो रहे हैं, जैसे कि यहाँ, जैसे कि यहाँ, तो वो भी इजी लगता है आपको। प्रॉब्लम तब आता है जब इस तरह का डिवीजन होगा। इस पंगा कब होता है? जब इस तरह का डिवीजन हो, four zero eight eight divide by seventy three. Guys कर लो इसको रिड्यूस, क्या रिड्यूस हो रहा है? नहीं, seventy three is the prime number, ये रिड्यूस नहीं हो रहा है। तो फिर सर डायरेक्ट सेवेंटी थ्री से डिवाइड करेंगे, लेकिन सेवेंटी थ्री का तो टेबल ही नहीं आता। तो फिर अब क्या करें? अब आएगा पिक्चर में ट्रिक। अब देखना सेशन अब असली स्टार्ट हुआ है। अब तक तो मैं वो बातें कर रहा था जो आपके लिए बेसिक प्री रिक्विजिट्स है। गाइस देखो four zero eight eight divide by seventy three जब भी रहेगा, देखो डिवीजन आप ऐसा करते हो, स्कूल से आप ऐसे करते हो, और डिवाइजर को आप हमेशा कहाँ लिखते हो? यहाँ लिखते हो। बट पता है ये पूरा डिवाइजर मत लिखो, उसका यूनिट डिजिट छोड़ दो, बस यूनिट डिजिट छोड़ दो। अगर वो दो, दो डिजिट का नंबर है तो यहाँ पे सिर्फ क्या आएगा? सिंगल डिजिट सेवन। अगर वो तीन डिजिट का भी होता फिर भी हम यूनिट डिजिट ही छोड़ते। मतलब ऐसा समझो कि आपको जिससे भी डिवाइड करना है इस ट्रिक के माध्यम से, इस ट्रिक के थ्रू आपको जिसको भी डिवाइड करना है उसमें सिर्फ यूनिट डिजिट को हटाओ। हटाओ मतलब सिर्फ यहाँ पे मत लिखो, उसको हम यहाँ लिखेंगे इंटू थ्री के फॉर्म में। गाइस समझना, पहला क्वेश्चन है, बहुत अच्छी से डिटेल में एक्सप्लेन कर रहा हूँ, फिर फटाफट से एक दो एग्जांपल, तीन चार एग्जांपल करेंगे, मजा आ जाएगा। तो हमको 73 से डिवाइड करना था दोस्तों, मैंने क्या किया, उसमें यूनिट डिजिट को यहाँ मैंने इंटू थ्री किया, उसके साथ क्या करना है बता रहा हूँ, है ना, और सेवन को मैंने यहाँ लिख दिया। जिससे डिवाइड करना था 73, उसमें से जो यूनिट प्लेस है, सिर्फ यूनिट प्लेस को यहाँ लिखो, बचा हुआ नंबर यहाँ लिखो, ऐसा याद रखो, है ना। नहीं तो आप बोलोगे सर एक यहाँ लिखा एक यहाँ लिखा, अगर तीन डिजिट होता तो क्या, तो भी कुछ नहीं। यूनिट डिजिट अगर तीन डिजिट भी होता, मान लो ये सेवन थर्टी फोर भी होता तो हम फोर को यहाँ लिखते, सेवेंटी थ्री को यहाँ लिखते, फिर उसके साथ कैसे करते वो हम आगे देखेंगे। तीन डिजिट वाले भी आगे हम देखने वाले, डोंट वरी। तो इन शॉर्ट जिससे भी डिवाइड करना है उसका यूनिट डिजिट यहाँ मल्टीप्लीकेशन में ले लो। अब इसके साथ क्या करना है बताऊंगा, और बचा हुआ नंबर, बचा हुआ नंबर कौन बचा, सेवन यहाँ पे। अब गाइज अपने नॉर्मल तरीके से डिवाइड करो, बस जैसे या फोर्टी है तो हम क्या बोलेंगे, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, या थर्टी फाइव आया फाइव, फिर फाइव पे हम क्या करते हैं, एट कैरी करते हैं। अब रुक जाओ, आपने फाइव पे एट लिया, आप क्या करना है पता है, ये जो हमने इंटू थ्री लिखा है ना उसको इस क्वेश्चन से मल्टीप्लाई कर देना है। जो फर्स्ट क्वेश्चन में डिजिट आया आपका उसको मल्टीप्लाई कर देना है, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, और यहाँ पे माइनस करना है। गाइस जुगाड़ समझो, आप बोलोगे सर नहीं, ये तो हम डायरेक्ट सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स और ये करते थे, लेकिन भाई वो आप एक्चुअल जब सेवन से डिवाइड करोगे तब करोगे ना, लेकिन मेन क्वेश्चन आपको सेवेंटी थ्री से डिवाइड करना है, उसकी हम ट्रिक सीख रहे हैं। तो ट्रिक क्या है, वापस बोल रहा हूँ, आपने इंटू थ्री यहाँ कर दिया और जो बचा हो यहाँ से डिवाइड कर रहे हो। शुरुआत नॉर्मल तरीके से की सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, यहाँ सब्ट्रैक्शन बचा फाइव, फिर ये एट को हमने यहाँ कैरी किया फिफ्टी एट। उसके बाद क्या करना है, कंपलसरी ये इंटू थ्री हमने क्यों किया है, क्वेश्चन में जो भी डिजिट आएगा इनको मल्टीप्लाई करो और यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर दो। ये एट नीचे लेने के बाद जो भी नंबर बना है फिफ्टी एट, उसमें से फाइव इंटू थ्री सब्ट्रैक्ट कर दो, कितना बचा गाइज, ये बचा फोर्टी थ्री। और फिर अब लिखो सेवन सिक्स आर, ये जो आएगा ना इस पे करो seven six are forty two, again forty two यहाँ माइनस कर दिया, क्या बचा वन। अब ये वन इधर आ गया, देखो हमने पहले ये एट को कैरी किया था, अब इस एट को यहाँ लिख लिया एटीन। वापिस रूल के हिसाब से क्या करना है, ये जो अब सेकंड डिजिट आया है इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर लो। पहले फाइव से आया था, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन यहाँ माइनस किया, जो भी आया, फिर सेवन सिक्स आर फोर्टी टू वापिस वन आया, फिर एट को कैरी किया। जैसे हमने नीचे कैरी ले लिया, जैसे हमने नीचे कैरियर ले लिया, अगला नंबर ले लिया, तो फिर से, फिर, फिर से क्या करना है, इंटू थ्री जो हमने लिखा है उसको नेक्स्ट क्वेश्चन डिजिट से मल्टीप्लाई करो। नेक्स्ट क्वेश्चन डिजिट कौन है, सिक्स, सिक्स इंटू थ्री एटीन, खत्म गाइस। देखो जीरो आ गया, आंसर फिनिश। जब ये डिजिट लेने के बाद, जब लास्ट डिजिट, सुनो प्रोसेस कब खत्म होगी, प्रोसेस कब खत्म होगी, लास्ट डिजिट लेने के बाद जो भी क्वोशंट आया है उसको इस थ्री से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करने के बाद प्रोसेस खत्म। कब, लास्ट डिजिट लेने के बाद। गाइस 56 इज द आंसर. यकीन नहीं हो रहा तो अब कैलकुलेटर निकालो और चेक कर लो, 4088 डिवाइडेड बाय 73 एग्जैक्ट 56 मिलेगा, एग्जैक्ट 56 मिलेगा। मुझे पता है आपको एकदम फर्स्ट इसमें कॉन्फिडेंस नहीं आया होगा, डोंट वरी, इसलिए मैं मल्टीपल एग्जांपल लेके आया हूँ, क्योंकि मेजोरिटी स्टूडेंट का सबसे बड़ा डर डिवीजन होता है। Square square root, cube cube root कभी कभी लगते हैं, लेकिन डिवीजन मल्टीप्लीकेशन है तो हर क्वेश्चन में ऑलमोस्ट लगते हैं, ठीक है। तो डोंट वरी गाइस, आज हम अच्छी से देखेंगे। तो एक बार मैं फिर से बता रहा हूँ गाइस, किया क्या है हमने, 4088 जिसको डिवाइड करना था 73 से, कंपलसरी यूनिट डिजिट को यहाँ लिखा और बचा हुआ यहाँ 7। अब हमने क्या किया, सबसे पहले नॉर्मल डिवीजन से स्टार्ट की, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, यहाँ पे फाइव लिया, फिर ये एट कैरी करने के बाद जो भी क्वोशंट आया है, है ना, अभी हमने ये वाला एट कैरी किया, जो भी क्वोशंट में आपका डिजिट आया है इंटू थ्री कर दो, तो फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, यहाँ माइनस कर दो, आया फोर्टी थ्री। फिर से फिर वापस सेवन सिक्स आर, अगला क्वोशंट में डिजिट आएगा सेवन सिक्स आर फोर्टी टू, यहाँ वन बना और फिर ये एट कैरी किया। गाइस अब प्रोसेस देखो कहाँ रुकेगी, एट कैरी करने के बाद बस एक लास्ट स्टेप आपको करनी है, यानी लास्ट डिजिट कैरी करने के बाद एक लास्ट स्टेप करनी है आपको, ये जो अगेन इंटू थ्री से मल्टीप्लाई करना है नेक्स्ट क्वेश्चन डिजिट को, जो कि सिक्स आया, तो सिक्स इंटू थ्री एटीन। और पता है अगर वो नंबर परफेक्टली डिविजिबल होगा, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था परफेक्टली डिविजिबल मतलब क्या, जैसे एट अपॉइंट टू होता है, एट को टू पूरी तरह डिवाइड करता है, उसी तरह अगर फोर जीरो एट एट को सेवेंटी थ्री पूरी तरह डिवाइड करेगा तो अंत में आखिरी में हमेशा जीरो आएगा, हमेशा जीरो आएगा।
यहाँ जीरो आया तो ही समझना कि ये परफेक्टली डिविजिबल है, अगर यहाँ जीरो नहीं आया, कुछ अलग रिमाइंडर आया तो समझ जाना कि ये परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। तो क्वेश्चन तो यही बचेगा, बट आपको वो कुछ तो रिमाइंडर भी दे रहा है। रिमाइंडर क्यों दे रहा है? क्योंकि परफेक्टली डिविजिबल नहीं है। क्वेश्चन तो यही रहेगा, इसी प्रोसेस से आएगा। लेकिन जैसे मैंने कहा कि हम पार्ट टू में हम देखेंगे वो नंबर जो परफेक्टली डिविजिबल नहीं है, आज के पार्ट वन में हम उन्हीं नंबर को लेकर आए हैं जो परफेक्टली डिविजिबल है। तो गाइस 73 को हम फर्दर रिड्यूस भी नहीं कर सकते, प्राइम नंबर है तो सिंपली उसका टेबल भी याद नहीं, तो सिंपली डिवीजन हमने कितने आसानी से कर ली। 56 इज द आंसर. मैंने कहा है आपसे, कैलकुलेटर निकाल के चेक कर लो, ये डिवीजन 56 आई। चलो और एक कॉन्फिडेंस के लिए अगला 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 एग्जांपल गाइस देखो 4365 डिवाइड बाय 97, रूल के हिसाब से जो भी यूनिट डिजिट है इसको यहाँ इंटू सेवन में लिख लो, नाइन को यहाँ लिख लो और डिवीजन स्टार्ट करो। सबसे पहले 43 हम क्या बोलेंगे, नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स, कितना बचा भाई, यहाँ बचा सेवन। जैसे सेवन लिखा, अगला डिजिट कैरी किया, अगला डिजिट कैरी करने के बाद क्या करना है, जो भी क्वेश्चन में डिजिट आया है उसको सेवन से मल्टीप्लाई कर लो, twenty eight, seven four ज़ार ट्वेंटी एट, फिर इसमें से माइनस कर लो, बराबर। तो देख लो अब इसमें से जैसे हमने माइनस किया, बराबर है यहाँ तक, यस। तो 28 हम जैसे माइनस कर रहे हैं गाइस, अब क्या बचेगा, अब बचेगा forty three, forty eight, forty eight बचा ना, nine five jar forty five, three. Again ये लास्ट डिजिट कैरी करने के बाद लास्ट स्टेप क्या करनी है, सबसे पहले जब हमने लास्ट डिजिट कैरी किया उसके बाद बस एक लास्ट स्टेप करनी है, फिर से जो क्वेश्चन में डिजिट आया है इंटू सेवन हमने कर दिया, तो seven into five thirty five, देखो आखिरी में जीरो आ गया, मतलब ये नंबर परफेक्टली डिविजिबल था और उसका आंसर क्या आया, फोर्टी फाइव। कैलकुलेटर निकालो, चेक कर लो, four three six five divide by ninety seven, forty five is the answer. चमका क्या, एक बार और, चलो ठीक है यार, अरे आप बोलते जाओ यार, और क्वेश्चन लाएंगे, है ना। नाइन से हमने हमने 97 में अगेन यूनिट डिजिट को इंटू सेवन यहाँ लिखा, नाइन यहाँ पे, तो गाइज नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स यहाँ लिख लिया, उसके बाद सेवन इस पे सिक्स कैरी किया है। जैसे हम कैरियर लेते उसके बाद तुरंत अगली स्टेप क्या करनी है, इस क्वेश्चन वाले डिजिट को सेवन से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी एट, यहाँ पे क्या आया फोर्टी एट। अब जैसे सब्ट्रैक्शन आपका हो गया है ना, सब्ट्रैक्शन हो गया, फिर वापिस nine five jar forty five, forty five minus करने का थ्री आया, फिर इसको कैरियर हमने यहाँ लिया थर्टी फाइव, और बाद में जैसे लास्ट डिजिट को कैरियर लेते हो उसके बाद आखिरी स्टेप, ये वापिस जो क्वेश्चन में डिजिट बना है इंटू सेवन थर्टी फाइव, अगर यहाँ जीरो बन गया है प्रोसेस स्टॉप और answer is forty five, main answer is forty five, है ना, एक्चुअल आंसर is forty five. चमका गाइज, देखो थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है तो वीडियो को थोड़ा वापस पीछे लेके देखो, पीछे लेके देखो। वैसे तो एग्जाम्पल मैंने लाया है अच्छे खासे, थ्री डिजिट का भी एग्जाम्पल लाया गाइज, देख लो आपके सामने थ्री डिजिट का एग्जाम्पल है। अब इस बार हम इस बार again one one three is what prime number, one one three को हम फर्दर रिड्यूस नहीं कर सकते, तो अब क्या करेंगे, तो गाइज कोई टेंशन नहीं है, सर ने अपने को मेथड बताई है, क्या बोला है सर ने, यूनिट डिजिट को सिर्फ यहाँ लिखो, बचे हुए डिजिट को यहाँ। तो यूनिट डिजिट थ्री यहाँ लिख दिया, बचा इलेवन यहाँ। अब यार ये तो आ जाएगा है ना, इलेवन से डिवीजन आना चाहिए, इसलिए मैंने कहा थोड़ी प्री रिक्विजिट होती है। अब इलेवन से डिवीजन आना तो अनिवार्य है यार, है ना। जादू भी मेहनत वालों के साथ होता है, थोड़ी मेहनत करना, फिर ये Vedic maths अपना जादू दिखाएगा। तो come on guys, eleven six are sixty six, normal division से स्टार्ट किया, बचा दस, फिर एट को कैरी किया, जैसे कैरी किया तुरंत अगली स्टेप क्या होती है, थ्री से इस क्वोशंट वाले डिजिट को मल्टीप्लाई करो एटीन, यहाँ क्या आया नाइनटी, फिर अगला डिवीजन इलेवन एट जार एटी एट, फिर ये माइनस किया टू, फिर अगला डिजिट कैरी करने के बाद, ये तो लास्ट डिजिट है जो हम कैरी कर रहे हैं, तो लास्ट डिजिट को कैरी करने के बाद बस एक चीज करनी है, फिर से जो क्वेश्चन में डिजिट आया है इंटू थ्री यानी एट इंटू थ्री कितना होता है ट्वेंटी फोर। गाइस देखो आ गया जीरो, यानी परफेक्टली डिविजिबल था। और कैलकुलेटर निकाल के चेक कर लो कि seven six eight four divide by one one three sixty eight, calculator निकालो चेक कर लो, चमका गाइस, मतलब तीन डिजिट भी कितने आसानी से कर रहे हो, बस लास्ट डिजिट को इंटू थ्री, फिर ये बचे हुए डिजिट से यहाँ डिवीजन डिवाइड किया, ये आया। फिर कैरियर लेने के बाद हमेशा एक नई स्टेप क्या करनी है, जो क्वोशंट आया है इंटू थ्री माइनस कर देना है, फिर वापस डिवीजन लेना है, बराबर। फिर से डिवीजन लेने के बाद जो भी सब्ट्रैक्शन आया है उसमें लास्ट डिजिट अगर कैरी कर रहे हो तो बस अब रुकने की घड़ी आ गई है, सिर्फ एक लास्ट स्टेप के बाद फिर से जो क्वेश्चन में डिजिट आया है इनको मल्टीप्लाई किया, माइनस किया, आंसर आ गया। Come on guys, one more, one more यार, वन मोर। ये लो बड़ा सा number one zero eight four eight divide by one one three, one one three है गाइज, इंटू थ्री, फिर से यहाँ इलेवन से यहाँ डिवाइड कर लो, फिर से अब क्या करोगे, इलेवन नाइन जार नाइन्टी नाइन, एक सौ आठ है नाइन्टी नाइन, तो इलेवन नाइन जार नाइन्टी नाइन बराबर, तो ये कितना बचा, ये बचा नाइन, ये बचा नाइन, नाइन पे तुरंत हमने फोर कैरी किया और उसके बाद क्या करेंगे, nine into three twenty seven minus कर देंगे गाइस। तो जैसे हमने ट्वेंटी सेवन माइनस किया आया सिक्सटी सेवन, फिर इलेवन सिक्स जार सिक्सटी सिक्स बराबर है ना, calculation में कोई मिस्टेक है नहीं, तो इलेवन सिक्स जार सिक्सटी सिक्स वापिस हमने यहाँ वन लिया, फिर से हमने यहाँ एट पे कैरी कर दिया गाइज, और लास्ट डिजिट है एट, तो उसको कैरी करने के बाद आखिरी प्रोसेस क्या है, फिर से क्वेश्चन में जो नया डिजिट आया है सिक्स, उससे मल्टीप्लाई करो, सिक्स इंटू थ्री एटीन, जीरो आ गया। आखिरी डिजिट कैरी करने के बाद ये मल्टीप्लीकेशन सब्ट्रैक्ट करने के बाद अगर जीरो आ रहा है, आई रिपीट, आखिरी डिजिट कैरी करने के बाद ये मल्टीप्लीकेशन सब्ट्रैक्ट करने के बाद जीरो आ रहा है तो वो परफेक्टली डिविजिबल है, और यहाँ जो आंसर बना इज द फाइनल आंसर इसका, इसका फाइनल आंसर क्या बना 96। अब गाइज आया कहानी में एक हल्का सा ट्विस्ट, एक लास्ट चीज बता रहा हूं, ये ट्विस्ट समझ जाना, मतलब आप बोलोगे, क्योंकि आप जब ये प्रैक्टिस करने जाओगे आप कहीं कहीं अटक जाओगे, अब आप अटकोगे तो आप बोलोगे सर ये चीज तो आपने बताई नहीं और हमें छोड़ना कुछ नहीं है। तो गाइज अब इस चीज को भी समझ लो, हाँ ये परफेक्टली डिविजिबल वालों की बात चल रही है, जो नॉन परफेक्टली डिविजिबल है उसको हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो गाइज अब इसका डिवीजन एक बार समझना, हाँ इसका डिवीजन एक बार समझना, रूल के हिसाब से हम क्या करेंगे, 123 से डिवाइड करना है तो इंटू थ्री यहाँ पे 12 से यहाँ बचे हुए नंबर से, यानी 12 से यहाँ डिवाइड करेंगे। अब गाइस देखो ऐसे कभी-कभी डिवीजन में ये चीज़ भी हो सकती है, इसलिए मैंने क्या बोला है, डिवीजन ट्रिक विद ट्विस्ट। अब तक कोई ट्विस्ट था नहीं, अब तक एकदम आसानी से आसानी से आसानी से हो रही थी, लेकिन अब मैंने ट्विस्ट क्यों बोला है, कभी कभार किन किन नंबर के कॉम्बिनेशन में ये चीज़ हो सकती है, लेकिन वो कोई बड़ी बात नहीं है, उसको निपटने का भी तरीका है हमारे पास। तो गाइज अगर मैं इंटू थ्री से कर रहा हूँ, जैसे कि ट्वेल्व वन ज़ार, अब अगर नॉर्मल डिवीजन करना है, आपने वही किया अब तक की प्रोसेस, थ्री मल्टीप्लीकेशन में ले लिया, ट्वेल्व से डिवाइड कर रहे हो। पहला क्वेश्चन क्या जा रहा है, पहला क्वेश्चन अब यहाँ पे ट्वेल्व है, जैसे पिछले एग्जाम्पल में आप देखो यहाँ टेन था, तो इलेवन तो टेन को डिवाइड नहीं करता है, है ना, इसलिए हमने डायरेक्ट वन जीरो एट को कंसिडर किया, इलेवन नाइन ज़ार नाइनटी नाइन किया। बट गाइज इस वाले एग्जाम्पल में ट्वेल्व है, तो दिमाग में पहला क्वेश्चन तो क्या आता है, ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व, है ना, तो यहाँ जीरो लिया, फिर जीरो को कैरी किया, जीरो को कैरी किया, और रूल के हिसाब से जैसे कैरियर लिया तो रूल के हिसाब से हम इस ये जो भी डिजिट आया है इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस कर देंगे। But guys zero minus three negative आएगा, जीरो माइनस थ्री निगेटिव आएगा। और याद रखना इस प्रोसेस में जब भी सब्ट्रैक्शन निगेटिव आएगा मतलब कुछ तो गड़बड़ है दया, है ना। जब भी इस प्रोसेस में जब भी सब्ट्रैक्शन निगेटिव आएगा कुछ तो गड़बड़ है। गड़बड़ क्या है, जहां हमने सिर्फ दो डिजिट पकड़ा वहां हमने तीन डिजिट को पकड़ना था। समझ जाना, ये आपको एक सिग्नल मिल गया है ना, ये आपको एक खतरे की घंटी बज गई कि भाई आगे जाओगे गलत होगा, टाइम वेस्ट ना करो, सिग्नल मिल गया आपको। सब्ट्रैक्शन इतने एग्जाम्पल आपने देखे, कभी भी निगेटिव आया आया आया, नेवर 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 नेवर। अगर निगेटिव आया तो समझ जाना कि कुछ तो हमने गड़बड़ कर दी है ट्रिक यूज करने में, क्योंकि हम मेन मेथड से तो जा ही नहीं रहे, कन्वेंशनल ट्रेडिशनल मेथड से तो जा नहीं रहे, ट्रिक यूज कर रहे तो उसके भी कुछ रूल्स रेगुलेशन टर्म्स कंडीशंस होती है। तो गाइस देखो फिर से वही चीज करेंगे हम, हम भी तो भाई धीट है, हम थोड़ी रुकेंगे, हम वही चीज करेंगे, लेकिन हमें अपनी मिस्टेक समझ गई। जब भी ऐसा सब्ट्रैक्शन होगा क्या करना है, जब भी अगर ये सब्ट्रैक्शन निगेटिव होगा, क्या होगा निगेटिव, तो क्या करना है, हमने जो पहले दो डिजिट रूल के हिसाब से बेशक ये ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व बनता है, रूल के हिसाब से बनता है, लेकिन गाइस ये भी तो समझो कि हम एक्चुअल नंबर ये है तो थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है, और वो उन्नीस बीस हमें तुरंत समझ रहा है तो फिर पंगा क्या है, और वो उन्नीस बीस कैसे समझेगा, कभी भी आगे सब्ट्रैक्शन अगर निगेटिव आया, और निगेटिव आया तो समझ जाओ कि हमें क्या चेंज करना है, हमने स्टार्टिंग में जो दो नंबर लिए थे वो एक्चुअल में तीन लेना था, वो एक्चुअल में असल में तीन लेना था, तो फिर बात बनेगी। नाउ अब आप बोलोगे सर ट्वेल्व और यहाँ वन ट्वेंटी, तो ट्वेल्व टेन सर ना, क्वेश्चन में हमेशा सिंगल सिंगल डिजिट ही लिया जाता है, ये तो हम स्कूल से सीख रहे हैं। जब भी हम को इस इस ट्रेडिशनल मेथड से डिवाइड करते हैं, जैसे कि four eight seven divide by three, जब हम इस ट्रेडिशनल मेथड से करते हैं तो हम हमेशा कैसे करते हैं, सिंगल सिंगल डिजिट लेते हैं क्वेश्चन में। थ्री वन ज़ार थ्री याद है ना, फिर थ्री सिक्स ज़ार एटीन है ना, फिर यहाँ सेवन कैरी किया, थ्री टू ज़ार सिक्स। तो देखो गाइज ये वन रिमाइंडर, रिमाइंडर छोड़ो, लेकिन क्वेश्चन में हर बारी हम सिंगल सिंगल डिजिट लेते हैं। स्कूल के ज़माने से अब तक याद कर लो, आज तक कभी हमने डिवाइड करते समय इस कन्वेंशनल मेथड से डिवाइड करते समय ऐसा डायरेक्ट किया है थ्री सिक्सटीन ज़ार फोर्टी एट, कभी आज तक किया है, है ना। हमेशा जब भी इस मेथड से, मैं बात कर रहा हूँ इस मेथड की, जब इस मेथड से डिवाइड करते हैं तो हम सिंगल सिंगल डिजिट लेते हैं। तो गाइस फिर से समझना, तो जब भी आप इसको डिवाइड करोगे, अब यहाँ पे आपको पता है 120 है, यहाँ पे 12 है, हमें ये चीज़ तो समझ गई कि डायरेक्ट 12 नहीं लेना है क्योंकि आगे निगेटिव हो रहा है। फिर 120 है तो 12 टेन ज़ार वन ट्वेंटी, ना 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 सिंगल ही डिजिट लेना है, और वो अगर 10 नहीं ले सकते तो तुरंत नेक्स्ट पॉसिबल बिगर डिजिट कौन सा है, 9। 10 तो ले नहीं सकते क्योंकि 10 इज द टू डिजिट. हमेशा क्वेश्चन में single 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 लेना होता है, फिर ये मल्टीप्लीकेशन माइनस करो, फिर वापस सिंगल लो, इस तरह से जाना होता है। लेकिन गाइस जब 10 पॉसिबल नहीं है तो next possible bigger single digit कौन है, 9। तो कौन सा हम क्वेश्चन लेंगे, ट्वेल्व नाइन ज़ार वन जीरो एट। अब 108 इसमें से माइनस कर देंगे, 120 माइनस वन जीरो एट है ना, हमने ये तीनों डिजिट लिया है तो 120 माइनस वन जीरो एट ट्वेल्व, फिर 5 को कैरी किया करेंगे और एज पर प्रोसेस इन दोनों को सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई करेंगे, 27 इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन माइनस कर देंगे जो कि आया 98। फिर twelve six are sorry twelve eight ज़ार नाइन्टी सिक्स है ना, 12 यहाँ पे 98 आया है, तो अगला क्वेश्चन कौन सा बन रहा है, अगला क्वेश्चन आसाम से बन रहा है, ट्वेल्व एट ज़ार नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स को माइनस कर देंगे, फिर ये लास्ट डिजिट को कैरी करेंगे और लास्ट डिजिट को कैरी करने के बाद बस क्या बचता है, इस नेक्स्ट डिजिट। हमेशा क्वेश्चन में सिंगल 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 डिजिट आएगा, तो ये एक बार नाइन इंटू थ्री तो हमने यहाँ कर दिया था, लास्ट डिजिट को कैरी किया, अब एट इंटू थ्री, अब ये थ्री को एट से मल्टीप्लाई करो, सो एट इंटू थ्री कितना होता है, twenty four, eight into three twenty four, यहाँ जीरो आ गया, मतलब perfectly divisible. Come on guys, समझ रहा है? तो ये एक लौता ऐसा ट्विस्ट हो सकता है जो आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको मिले कि सर आपने बताया उसमें तो ऐसा हुआ नहीं, हम कर रहे तो हमारा सब्ट्रैक्शन निगेटिव आ रहा है, तो सब्ट्रैक्शन निगेटिव आया तो ये एक सिग्नल है, समझ जाना कि जहां हमने दो डिजिट लिया था जो रूल के हिसाब से जा रहा है लेकिन ट्रिक के हिसाब से नहीं जा रहा, तो तुरंत आपने तीन डिजिट लेना है। गाइस कभी गलत नहीं होगा। इनफैक्ट कैलकुलेटर निकालो, चेक कर लो कि एक्चुअल में one two zero five four divide by one twenty three is ninety eight, exact answer ninety eight मिलेगा। यहाँ जीरो आ गया मतलब एग्जैक्ट आंसर, ना कम ना ज्यादा। चमका कह रहे, देख लो देख लो वापिस कैसे किया, one two zero five four divide by one twenty three था, यहाँ इंटू थ्री किया, ट्वेल्व यहाँ ले लिया। ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व होता है, लेकिन आगे सब्ट्रैक्शन क्या हो रहा था, जैसे हमने ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व लिया, यहाँ जीरो लिया, फिर जीरो है ना, ट्वेल्व वन ज़ार, फिर यहाँ मल्टीप्लाई किया, so zero minus three minus three. अगर सब्ट्रैक्शन हो रहा है निगेटिव तो समझ जाओ कि हमने एक चेंज करना है, और वो चेंज हमेशा क्या होगा, जितने भी डिजिट आपने स्टार्ट में लिए थे उससे एक बढ़ा दो।
दो लिए थे तो तीन ले लो, एक लिया था तो दो ले लो, है ना। जितने भी डिजिट ऐसे याद रखो, ऐसा नहीं कि तीन ही लेना है। दो लिए थे पहले इसलिए सब्ट्रैक्शन आया, अब तीन ले लो, इसलिए सब्ट्रैक्शन निगेटिव आया तो अब तीन ले लो। एक लिया था पहले इसलिए निगेटिव आ रहा है सब्ट्रैक्शन आगे, तो दो ले लो। तो यहाँ हमने दो लिया था, सब्ट्रैक्शन निगेटिव आया, अब तीन लेंगे। बट तीन लेने के बाद ट्वेल्व टेन ज़ार वन ट्वेंटी, लेकिन हम कभी भी इस वाले मेथड में ट्वेल्व टेन यानी दो डिजिट कभी नहीं लिखते क्वेश्चन में। प्रोसेस वाइज हम सिंगल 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 लिखते जाते हैं, तो टेन तो लिख नहीं सकते, तो नेक्स्ट पॉसिबल बिगर नंबर हमेशा नाइन रहेगा। So twelve nine jar one zero eight, बारह लिया, फाइव यहाँ कैरी किया, फिर इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन ट्वेंटी सेवन है ना, तो फाइव यहाँ कैरी किया, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन ट्वेंटी सेवन माइनस किया, कितना है ninety eight. Now twelve nine jar twelve eight jar ninety six, फिर अगेन टू लिया, लास्ट डिजिट को कैरी कर रहे हैं तो एक ही स्टेप बच गई। अब ये नया जो डिजिट आया क्वेश्चन में एट इंटू थ्री माइनस करो, this is the answer ninety eight. Guys करके देख लो, आंसर आ जाएगा। And now last question, last question फिर से थ्री डिजिट नंबर है, बट कोई पंगा नहीं, आपको जो मैंने ट्विस्ट बताया था वो ट्विस्ट फिर से एक बार आ जाएगा, क्योंकि देखो अगर मैं यहाँ पे यूनिट डिजिट इंटू टू करूँ तो थर्टीन से यहाँ हम डिवाइड करेंगे, और अगर थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो थर्टीन वन ज़ार थर्टीन जीरो लिया, फिर ये जीरो कैरी किया, फिर इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन होता है ना, तो देखो सब्ट्रैक्शन निगेटिव आ रहा है, और सब्ट्रैक्शन निगेटिव आया तो आपको बस यही समझना है कि ऊपर आपने अगर दो डिजिट पकड़े होंगे तो अब एक बढ़ा दो, तीन कर लो, एक पकड़ा होगा तो एक बढ़ा दो, दो कर लो। तो यस गाइज, अब देखो 130, अगेन हमें पता है थर्टीन टेन ज़ार वन ट्वेंटी, लेकिन ना हम टेन नहीं ले सकते, तो हम नेक्स्ट पॉसिबल बिगर नंबर लेंगे nine. So thirteen nine jar one one seven, जैसे वन थर्टी में से वन वन सेवन माइनस किया, बचा वन थ्री थर्टीन, फिर अब ये सिक्स नीचे लिया, फिर रूल के हिसाब से nine into two eighteen minus करने के बाद आपको मिला एक सौ अठारह, फिर थर्टीन अगेन नाइन ज़ार एक सौ सत्रह है ना, यहाँ एक सौ अठारह है, फिर डिवाइड करेंगे थर्टीन नाइन ज़ार एक सौ सत्रह वन, और ये लास्ट डिजिट को यहाँ कैरी किया, और लास्ट डिजिट कैरी करने के बाद ये लास्ट स्टेप बचेगी नाइन इंटू टू एटीन। अगला डिजिट कौन था, nine into two eighteen minus करो, अगर यहाँ जीरो आ गया तो ये परफेक्टली डिविजिबल है, और परफेक्टली डिविजिबल में आंसर क्या आया नाइनटी नाइन। कैलकुलेटर निकाल लो, चेक कर लो। गाइज मुझे पता है स्टेप थोड़ी सी समझने में दिक्कत पहली बार जाएगी, दूसरी बार थोड़ी क्लैरिटी बढ़ेगी, तीसरी बार और बढ़ेगी, इसीलिए मैं इतने मल्टीपल एग्जांपल लेकर आया था। और अभी प्रोसेस रुकी थोड़ी, ये तो मेरे तरफ से खत्म हुआ है, ताली दोनों हाथ से बजेगी। तो अब आप अपने हिसाब से कोई भी नंबर लो और आप अपने हिसाब से डिवाइड करो, चेक कोशिश करो कि डिवीजन में आप ऐसा नंबर लो जो प्राइम हो, क्योंकि जब प्राइम होगा तो फिर आपको और कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ यार ये तो प्राइम है, इसका टेबल तो हमें कभी भी याद रखना ज़रूरी नहीं है। वैसे तो प्री रिक्विजिट वन थर्टी तक ठीक है, वन से लेकर थर्टी तक, लेकिन अगर हम नाइन्टी सेवन से डिवाइड कर रहे हैं, अगर हम सेवेंटी थ्री से डिवाइड कर रहे हैं, अगर हम एटी थ्री से डिवाइड कर रहे हैं, है ना, तो ये तो क्या हुआ, ये परफेक्टली डिविजिबल, ये सॉरी प्राइम नंबर है, ये कंपोजिट नहीं है, तो इनका टेबल भी हमें याद नहीं है। लेकिन इससे भी अगर हम डिवाइड कर पा रहे हैं तो फिर तो बल्ले बल्ले यार, ट्रिक काम आ गई, समझ रहे हो। तो यस गाइज, फिर से बता रहा हूँ अब तक का पूरा सार आज के सेशन का। सबसे पहले तो वन टू थर्टी तक अगर कोई डिवीजन, हालांकि आप वन टू अगर ट्वेंटी थ्री है, अगर आपको किसी नंबर को ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करना है तो वहां पर भी ऐसे कर सकते हो, टू यहाँ लिख लिया, इंटू थ्री यहाँ, और जो भी है फिर उस पर प्रोसेस फॉलो करो। ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करना है तो टू यहाँ लिख लिया, इंटू नाइन यहाँ पे प्रोसेस फॉलो करो। लेकिन मैंने जैसे कहा कि इतना भी क्यों टाइम इसमें डालना है, वन टू थर्टी तक टेबल याद करो यार और उसको डायरेक्ट डिवीजन में लो, ट्रिक तो वहाँ भी काम आएगी, लेकिन डायरेक्ट डिवीजन और टाइम बचाएगा, है ना। कोई बड़े बड़े, दूसरी बात मैंने बताई थी कि कोई बड़े बड़े नंबर का डिवीजन कर रहे हो लेकिन अगर वो रिड्यूस हो रहा है, जैसे मैंने बताया था three one two five upon one twenty five starting में रिड्यूस होते होते आंसर आ गया, वो भी आपको कोई पंगा नहीं। लेकिन जब ऐसे दो बड़े नंबर का डिवीजन कर रहे हो जो फर्दर रिड्यूस नहीं हो रहा है, है ना, यानी कि प्राइम नंबर से डिवाइड कर रहे हो सिंपली, तो फिर गाइज ये ट्रिक हमेशा आपको बहुत बेहतरीन तरीके से काम आएगी, और खासकर तब तो और ज़्यादा जिन एग्जाम में कैलकुलेटर अलाउड नहीं है। तो गाइज मैंने जो क्वेश्चन दिए उसको एक बार फिर से बिना देखे खुद भी करना, समझ लो ट्रिक को, फिर उन्हीं क्वेश्चन को ये सेशन नोट्स आपको मिल जाएगी, बिना देखे खुद करना और अपने मन से रैंडमली फिर कुछ भी एग्जाम्पल लेके डिवीजन ट्राई करते रहो। गाइज ये था part one perfectly divisible, stay tuned for part two जो हम बहुत जल्द लेके आएंगे, ठीक है। Till then bye bye, good day, take care, enjoy.